आज का ये वीडियो खास होने वाला है। इस वीडियो में हम अबाबील पक्षी के बारे में बात करने वाले हैं। अबाबील एक दुर्लभ पक्षी है। अबाबील पक्षी का इस्लाम धर्म में विशेष महत्व है। अबाबील झुंड में रहता है। इसे अक्सर झुंड में आकाश में उड़ते हुए देख सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे Raza Education चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन बटन को दबाना ना भूले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एक, अबाबील पक्षी दुनिया के कई हिस्सों में पाया जाता है। ये भारत देश में भी मिलता है। इस पक्षी की कुल तिरासी प्रजाति पूरी दुनिया में मिलती है। यह एक प्रवासी पक्षी है। प्रवास के दौरान यह एक दिन में 300 किलोमीटर तक उड़ जाता है। दो, अबाबील पक्षी का आकार गौरैया के बराबर है। ये पक्षी कई रंगों में मिलता है। नीला, काला, सफेद इत्यादि कई रंग होते हैं। तीन, इस पक्षी का आकार 19 सेंटीमीटर तक होता है और वजन 25 ग्राम तक होता है। चार, ये पक्षी हवा में उड़ते वक्त कीट पतंगों को भी पकड़कर खा जाता है। अबाबील मक्खी, चींटी, तितली इत्यादि को खाता है। पाँच, अबाबील पक्षी Swallow Bird के पंख नुकीले संकीर्ण होते हैं। अबाबील के पैर भी छोटे और कमजोर होते हैं। ये पक्षी चलता बहुत कम है, ज्यादातर वक्त उड़ता है। अबाबील की चोंच भी छोटी होती है। छह, अबाबील के उड़ने की रफ्तार 55 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुंच जाती है। सात, नर और मादा अबाबील की पहचान करना मुश्किल होता है। नर की पूंछ मादा से लंबी होती है। आठ, मादा अबाबील लंबी और सीधी पूंछ वाले अबाबील की ओर आकर्षित होती है। नौ, मादा अबाबील एक बार में करीब तीन से पाँच अंडे देती है। अंडों को सहने की समयावधि 10 से 15 दिन होती है। अंडों का रंग सफेद ब्राउन होता है। दस, नर और मादा दोनों बच्चों का ख्याल रखते हैं। दो सप्ताह के बाद वो घोंसला छोड़ देते हैं। ग्यारह, अबाबील पक्षी Swallow Bird अपना घोंसला मिट्टी से बनाता है। मिट्टी में घास और तिनके मिलाकर घोंसले का निर्माण करता है। इससे घोंसले में मजबूती आती है। इनके घोंसले अद्भुत कारीगरी का नमूना है। ये पक्षी अपनी चोंच से तालाब की मिट्टी लाकर घोंसले का निर्माण करते हैं। बारह, नर और मादा दोनों मिलकर घोंसला बनाते हैं। इसके घोंसले की आकृति कप के समान होती है। ये पक्षी घोंसला ऊंचाई पर बनाता है। अबाबील घोंसला पुराना होने के बाद भी उसे इस्तेमाल करता है और घोंसले की समय समय पर मरम्मत करता है। तेरह, इस पक्षी का निवास स्थान तालाबों और नदियों के पास होता है। सामान्यतः ये पक्षी पानी के पास रहना पसंद करते हैं। अबाबील अपना घोंसला आबादी के आसपास भी बनाता है।
चौदह। इस्लाम धर्म के पवित्र ग्रंथ कुरान में अबाबील पक्षी का जिक्र आता है। पंद्रह। इन पक्षियों के शिकारी उल्लू, चूहे, बिल्ली इत्यादि जंतु होते हैं। इंसान भी अबाबील के घोंसलों को तोड़ देता है। सोलह। अबाबिल पक्षी Swallow Bird का औसत जीवन काल तीन वर्ष का होता है। आज का यह वीडियो आपको कैसी लगी? यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे शेयर भी करें, साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।